माँ बनना अधिकतर लड़कियों के लिए सुखद अनुभव होता है, लेकिन अगर प्रेगनेंसी अनचाही हो तो पूरा परिदृश्य ही बदल जाता है। बिना शादी के माँ बनना तो भारतीय समाज में और भी टैबू है। ऐसे में जब लड़कियाँ इस तरह की अनचाही प्रेगनेंसी से छुटकारा पाने के लिए Clinic पहुँचती हैं तो वहाँ भी उन्हें भयावह अनुभवों से गुजरना पड़ता है। भारत में बिना शादी के प्रेग्नेंट होना आज भी एक बहुत बड़ा गुनाह माना जाता है। ऐसे में कोई Unmarried लड़की अगर अबॉर्शन कराना चाहे तो उसे बहुत ही मुश्किलों से गुजरना पड़ता है। इस मजबूरी का फ़ायदा Clinic और डॉक्टर्स भी उठाते हैं। कुछ ऐसा ही हुआ एक 19 साल की लड़की के साथ, जिसने एक दिन अचानक पता चला कि वो प्रेग्नेंट है, जिसके बाद हर किसी की तरह वो भी सीधे डॉक्टर के पास गई। लेकिन वहाँ जो उसके साथ हुआ, उसने उस लड़की का डॉक्टरों पर से भरोसा ही उठा दिया। क्या है इस लड़की की कहानी? ये हादसा जब इस लड़की के साथ हुआ तब वो एक कॉलेज स्टूडेंट थी। वो अबॉर्शन को लेकर जागरूक करने वाली वेबसाइट पपाया परेड से अपनी कहानी सुनाते हुए कहती हैं, पहली बार जब मैं गर्भवती हुई तो मैं 19 साल की थी। मुझे पहले से ही यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन यानी कि यूटीआई की बीमारी रही है, इसलिए बार-बार टॉयलेट जाना जो गर्भावस्था के प्रमुख लक्षणों में से एक है, उसे मैंने नज़रअंदाज कर दिया। मुझे मॉर्निंग सिकनेस या उल्टी, जी में चलना जैसी कई समस्याएं नहीं हुई, लेकिन कई हफ्ते बीतने के बाद जब मेरे पीरियड्स नहीं आए तो मुझे फिक्र होने लगी। मेरा रिलेशनशिप थी और मुझे डर था कि शायद मैं प्रेग्नेंट हूँ। मेरा बॉयफ्रेंड उस समय बॉम्बे में था और मैं अपने कॉलेज की छुट्टियों के लिए गुवाहाटी आई थी। मेरे लिए उसके और अपने कुछ करीबी लोगों के बिना इस स्थिति से निपटना मुश्किल था। वो आगे कहती हैं कि मुझे अक्सर पीरियड्स अनियमित रहते थे, इसलिए शुरुआत में मेरे बॉयफ्रेंड ने इसे नज़रअंदाज कर दिया। एक महीना बीत गया और अगला महीना शुरू हो गया, लेकिन मुझे पीरियड्स नहीं हुए। इसके बाद उसने भी फिक्र होने लगी। इसके मैंने कई बार खुद प्रेगनेंसी टेस्ट किए जो सभी पॉजिटिव रहे। पाँच से छः हफ्ते में मुझे पता चला कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और ये मेरे लिए बहुत डरावना था। उस समय मैं अपने परिवार के साथ रह रही थी।
डॉक्टर ने जबरन सर्जिकल अबॉर्शन का दबाव बनाया। उन्होंने मुझे कुछ डॉक्टरों के नाम बताए जिनसे उसने पहले ही बात कर स्थिति समझा दी थी। मैं अपनी एक दोस्त के साथ डॉक्टर के पास गई। वहाँ पहुँचने के बाद डॉक्टर मुझ पर सर्जिकल अबॉर्शन का जोर देने लगे। बिना सर्जरी दवाइयों के भी ये संभव था, लेकिन उन्होंने इसका जिक्र तक नहीं किया। लेकिन मैंने जानकारी इकट्ठा की और तय किया कि मुझे ये सब कैसे करना है। जब उन्होंने मुझे सर्जिकल अबॉर्शन, अपनी फ़ीस बताई और क्या करना है क्या नहीं करना ये सब बताया, तो मैंने उनसे कहा कि मुझे दवाइयों के ज़रिए ये करना है। उन्हें ये सुनकर अच्छा नहीं लगा। मैं दवाओं के बारे में जानती थी, इसी के ज़रिए अबॉर्शन करना चाहती थी। शायद उन्होंने सोचा कि अब उन्हें इतना पैसा नहीं मिलेगा जो उन्होंने सोचा था। उन्होंने मुझे दवाओं की जो कीमत बताई वो केमिस्ट स्टोर के मुकाबले तीन गुना ज़्यादा थी, जिसका पता मुझे अपनी दूसरे अबॉर्शन के दौरान चला। इसके अलावा उन्होंने मुझसे फ़ीस के तौर पर पंद्रह सौ रुपये भी लिए। मैं कोई परेशानी नहीं चाहती थी, बस इस स्थिति से बाहर आना चाहती थी। डॉक्टर ने मुझे बताया इसे कैसे खाना है और मुझे कैसा अनुभव होगा। दवा लेने के बाद पहला दिन मेरे जीवन का सबसे दर्दनाक दिन साबित हुआ। मुझे बहुत तेज खून बह रहा था और असहनीय दर्द हो रहा था। मेरा शरीर शिथिल पड़ गया था। मुझे उस दिन बॉम्बे के लिए फ़्लाइट पकड़नी थी। कुछ पैसों के लालच ने मुझे ट्रॉमा में डाल दिया। महिला ने बताया, मैं उस वक्त यही सोच रही थी कि काश वो डॉक्टर पैसों का लालच ना करती तो मुझे इतना दर्द नहीं सहना पड़ता। मैं कम उम्र की थी, स्वस्थ थी और मुझे किसी तरह की दिक्कत नहीं थी, इसलिए मैंने ये रास्ता चुना था। लेकिन डॉक्टरों ने मेरे इस फैसले पर नकारात्मक रवैया दिखाया, जिसकी वजह से मुझे बेहद तनाव से गुजरना पड़ा। मैंने जब उनसे सर्जिकल अबॉर्शन के लिए मना कर दिया तो उनका व्यवहार पूरी तरह बदल गया, जिससे मुझे काफ़ी हैरानी हुई। जब तक मैं सौ फीसदी सुनिश्चित नहीं हो गई कि मेरा अबॉर्शन हो गया, जिसमें पूरा बीस से पच्चीस दिन लगे, मैं उस पूरी अवधि में बेहद तनाव से गुजरी। मैं हर दिन यही सोचकर रोती थी, शायद मुझ पर बच्चे पैदा करने का दबाव बनाया जा रहा है। हालांकि महिला का कहना है कि इस पूरी परिस्थिति से उभरने में उनके करीबी दोस्तों और बॉयफ्रेंड ने पूरा साथ दिया। हालांकि कई लड़कियां ऐसी हैं जो इस तरह की परिस्थिति में अकेले पड़ जाती हैं और जानकारी के अभाव और डर की वजह से अपने शरीर के साथ खिलवाड़ कर लेती।